हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके Chemistry सब्जेक्ट में नए टॉपिक सोप एंड Detergent पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साबुन की। साबुन जो है वो उच्च वसीय अम्ल जैसे पामिटिक, स्टेरिक तथा ओलिक एसिड के धातु लवण जो होते हैं वो साबुन कहलाते हैं। सामान्य रूप से उच्च वसीय अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण मैल साफ करने का गुण प्रदर्शित करते हैं और साबुन का निर्माण वसा या तेल के क्षार द्वारा जल अपघटन से किया जाता है। तो तेल या वसा का कास्टिक सोडा विलयन द्वारा जल अपघटन कराने पर हमें साबुन या ग्लिसरीन प्राप्त होता है। इस क्रिया को हम वसा या तेल का साबुनीकरण अर्थात सेपोनिफिकेशन कहते हैं। साबुनीकरण की क्रिया द्वारा संतृप्त वसा कठोर साबुन और असंतृप्त वसा जो है वो सॉफ्ट साबुन अर्थात नहाने वाले साबुन बनते हैं। तो सोडियम एवं पोटेशियम के विपरीत अन्य धातुओं के लवण जल में अल्प विलेय मात्रा में अविलेय होते हैं या विलेय होते हैं। तो साबुन और पोटेशियम, सॉरी, पोटेशियम साबुन सोडियम साबुन की तुलना में मुलायम होते हैं। अब हम बात करते हैं साबुन निर्माण के लिए आवश्यक पदार्थों की। सबसे पहला है वनस्पति तेल या वसा। तो साबुन बनाने में हम मूंगफली, महुआ या अरंडी या नारियल आदि का तेल हम प्रयोग करते हैं। दूसरा जो पदार्थ है वो है कॉस्टिक सोडा या पोटास। कॉस्टिक सोडा NaOH या कॉस्टिक पोटास KOH का विलयन साबुनीकरण की क्रिया में प्रयुक्त होता है। तीसरा हमारा जो पदार्थ है वो है फिलर्स अर्थात पूरक। कुछ ऐसे पदार्थ जो साबुन में मिलाने पर साबुन को एक निश्चित आकार एवं रंग दे देते हैं तथा साबुन द्वारा झाग बनाने की प्रक्रिया में वृद्धि करते हैं, वो पूरक कहलाते हैं, जैसे सोडियम सिलिकेट, सोप स्टोन आदि। तो साबुन में बिरोजा रेजिन जिसे कहते हैं वो मिला देने से साबुन अधिक झाग उत्पन्न करता है और सुगंध एवं कीटाणुरोधी गुण को बढ़ाने के लिए साबुन में हम फ्रेगरेंस या एंटीसेप्टिक पदार्थ हम मिलाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं साबुन के निर्माण की विधि। साबुन को बनाने की दो विधियां हैं, पहली है गर्म विधि, दूसरी है ठंडी विधि। तो पहले हम बात करते हैं गर्म विधि की। इस विधि में हम सबसे पहले तेल या वसा को लोहे के एक बड़े टैंक में लेकर भाप के द्वारा धीरे-धीरे गर्म करते हैं। उसमें हम 10% कास्टिक सोडा विलयन मिलाकर इसे उबलने तक हम गर्म करते हैं। साथ ही साबुनीकरण की क्रिया पूर्ण होने पर साबुन झाग के रूप में ऊपर तैरने लगता है। तो इस प्रकार जो भी मिश्रण हमें प्राप्त होता है उसमें ब्राइन या ठोस सोडियम क्लोराइड मिलाकर हम गर्म करने से साबुन अवक्षेपित कर लेते हैं। निचली परत में glycerol, sodium chloride, caustic soda शेष रह जाता है, जिसे हम स्पेंट लाई कहते हैं।
स्पेंट लाई से हम ग्लिसरॉल का निर्माण करते हैं तथा साबुन को स्पेंट लाई से पृथक करके पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड के ताज़ा विलयन फिर जल के साथ उबालते हैं, जिससे वसा एवं क्षार की जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं, अशुद्धियाँ हैं, वो दूर हो जाती हैं। इस तरह अब हम साबुन को पाइप के द्वारा एक टैंक में ले जाते हैं और साबुन में अपनी आवश्यकता अनुसार पूरक, जिनके बारे में अभी मैंने बात की थी, उनकी हम पूतिरोधी आदि पदार्थ मिलाकर सांचों में डालकर साबुन को ठंडा कर लेते हैं और उसे हम अनिश्चित आकार और स्वरूप प्रदान करते हैं। तो ये हमारी थी गर्म विधि। अब हम बात करते हैं ठंडी विधि की। ठंडी विधि जो है, इसमें ये बहुत ही निम्न स्तर की विधि है। इस विधि में वसा या तेल को लोहे की कढ़ाई में लेकर लगभग 50 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं और उसमें NaOH विलयन की मात्रा धीरे धीरे मिलाते हैं और मिश्रण को एक लकड़ी के डंडे की सहायता से हम निरंतर हिलाते रहते हैं। तो साबुनीकरण की क्रिया के फलस्वरूप हमें ग्लिसरॉल और साबुन प्राप्त होते हैं और मिश्रण को जब हम गाढ़ा करते हैं तो इसमें हम फिलर्स अर्थात पूरक या अन्य सुगंधित पदार्थ, एंटीसेप्टिक वगैरह मिला देते हैं। तो प्राप्त मिश्रण को वहीं पुनः प्रक्रिया है कि प्राप्त मिश्रण को हम गाढ़ा हो जाने पर सांचे में डालते हैं, ठंडा होने देते हैं और ठोस हो जाने पर हम इसे काट कर कटिंग करके हम इसे बार के रूप में प्राप्त कर लेते हैं। तो इस विधि से हम जब कार्य करते हैं अर्थात ठंडी विधि के द्वारा, तो इस विधि के द्वारा हम सस्ते साबुन का निर्माण कर सकते हैं। साथ ही साथ अब हम बात करते हैं डिटर्जेंट या अपमार्जक की। तो डिटर्जेंट जो है वो वो भी एक अपमार्जक के रूप में है, ठीक है। इसको हम डिटर्जेंट जो है उसका जो ड्राई फॉर्म होता है उसे हम डिटर्जेंट पाउडर कहते हैं। डिटर्जेंट भी जो है वो कठोर और मृदु जल के साथ अलग अलग प्रक्रियाएँ देते हैं, अलग अलग परिणाम देते हैं। कठोर जल के साथ उसमें झाग कम आता है और मृदु जल के साथ झाग ज़्यादा आता है। जैसा हम अक्सर देखते हैं कि हम पानी गर्म करके अगर डिटर्जेंट में डालते हैं तो झाग ज़्यादा उत्पन्न होता है, साथ ही साथ कपड़े भी ज़्यादा अच्छे से साफ़ होते हैं और जब ठंडे पानी में धुलते हैं तो कपड़े भी कम अच्छे से साफ़ होते हैं और उसकी गंदगी दूर नहीं होती। तो इस तरीके से हम डिटर्जेंट का भी इस्तेमाल इसी तरीके से करते हैं, डिटर्जेंट को भी बनाने का कार्य करते हैं। अब हम मुख्यतः समझ लेते हैं कि साबुन और डिटर्जेंट में डिफरेंस क्या है। साबुन बनाने में हमने आपको बताया कि इस तरीके के विभिन्न प्रकार के तेल होते हैं जिनका हम यूज़ करते हैं और डिटर्जेंट में इस तरीके के किसी भी तेल की आवश्यकता नहीं होती है। साबुन जो है वो बार के रूप में होता है अर्थात टिकिया के रूप में होता है। साथ ही साथ अब आजकल के लिए हैंड वॉश के रूप में लिक्विड फॉर्म में भी साबुन है, लेकिन जो हमारा डिटर्जेंट है वो केवल पाउडर के रूप में ही होता है। साथ ही साथ कुछ ऐसे हैं जिनको हम साबुन के रूप में भी यूज़ करते हैं।
कास्टिक सोडा को लेई के तेल के साथ मिलाकर हम साबुन बनते हैं और एस, इसमें Detergent में एसिड स्तरों को कास्टिक सोडा के साथ उदासीन करके इसमें फॉस्फेट सोडा एस और मेलिकेट मिलाकर हम Detergent पाउडर बना सकते हैं। तो मुख्यतः ये हमारा साबुन और Detergent के बारे में चर्चा थी।